लेकर ये बड़ी खबर सामने आ रही है। अमेरिकी स्पेस एजेंसी NASA ने कहा है कि फरवरी दो हज़ार पच्चीस को पृथ्वी पर लौटेंगी सुनीता विलियम्स। सुनीता विलियम्स और उनके साथ बुश विलमोर को तेरह जून को पृथ्वी पर लौटना था, लेकिन काफी कोशिशों के बाद भी वो लौट नहीं सके और अब NASA ने फरवरी दो हज़ार पच्चीस में लौटने की बात कही है। बहुत दिनों से जो इंतजार है सुनीता विलियम्स का वो किया जा रहा था, क्योंकि तेरह जून को वो समय था जब पृथ्वी पर sunita williams को अपने साथी के साथ लौटना था, लेकिन वो लौटी नहीं। काफी कोशिश की गई, लेकिन अब NASA की तरफ से ये जानकारी दी गई है कि फरवरी दो हज़ार पच्चीस तक sunita williams पृथ्वी पर लौट जाएंगी। ये बड़ी जानकारी मिल रही है sunita williams को लेकर अंतरिक्ष से। ये बड़ी और अच्छी खबर है, फरवरी दो हज़ार पच्चीस में लौटेंगी sunita williams. NASA की तरफ से ये बड़ी जानकारी साझा की गई है। आपको बता दें कि sunita williams अपने साथियों के साथ अंतरिक्ष में गई थी, जिसके बाद माना ही जा रहा था कि तेरह जून को वो वापस पृथ्वी पर लौट जाएंगी, लेकिन काफी कोशिशों के बाद भी वो लौट नहीं सके। कुछ तकनीकी खामियां जिसकी वजह से वो लौट नहीं सकी पृथ्वी पर। और अब ये जानकारी मिल रही है, NASA ने खुद ये जानकारी साझा की है कि फरवरी दो हज़ार पच्चीस तक sunita williams लौट सकती हैं।